नमस्कार दोस्तों, 28 सितंबर के Burning News डिस्कशन में आपका स्वागत है। जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज की वो मैं आपको बताऊंगा। लेक्चर की पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए। मेरे से जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ मुझे मैसेज कर सकते हैं। जितनी भी जेन्युइन क्वेरीज है मैं उनके जवाब दूंगा। साथ साथ मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल मेंबर भी बन सकते हैं। देखिए, जो हमारे यूनियन हेल्थ मिनिस्टर है हर्षवर्धन साहब, इनका एक स्टेटमेंट आया है और इस स्टेटमेंट में ये बोल रहे हैं इंडिया अभी भी हर्ड इम्यूनिटी से बहुत ज़्यादा दूर है। हर्ड इम्यूनिटी क्या होती है कि इतने बड़े लेवल पे एक बीमारी फैल जाए, और ऑब्वियसली बात हो रही है यहाँ पे कोरोना वायरस की, तो इतने बड़े लेवल पे बीमारी फैल जाए कि उससे ज़्यादा वो फैल ना सके। यहाँ पे जो पहला सेरो सर्वे हुआ था, और सेरो सर्वे का मतलब क्या होता है? सेरो सर्वे का मतलब होता है कि आप सेरम की, यानी कि जो ब्लड सैंपल्स होते हैं उनकी आप टेस्टिंग करो, कलेक्शन करो, टेस्टिंग करो, और एक बहुत बड़े क्राउड पे आप इस चीज़ की टेस्टिंग करो। तो जब एक बहुत बड़े इलाके में जब सेरम सर्वेस कराए जाते हैं तो उनके ब्लड सैंपल्स लिए जाते हैं और उन ब्लड सैंपल्स में एंटीबॉडीज चेक की जाती हैं। और अगर उन एंटीबॉडीज से पता चले कि हाँ भाई कोरोना की इसमें एंटीबॉडी बनी है, तो मतलब कहीं ना कहीं वो पर्सन पहले कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हुआ, बाद में सही हो गया। तो जो पहला सेरो सर्वे हुआ था मई 2020 में, इसने जो नोवल कोरोना वायरस का इन्फेक्शन था उसको बताया 0.73% पूरे देश में। तो कहीं ना कहीं लोगों को लगा कि जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा है नहीं, लेकिन यहाँ पे हर्षवर्धन साहब ये बोल रहे हैं कि इंडिया भी अभी भी हर्ड इम्यूनिटी से बहुत ज़्यादा दूर है और दुनिया भर की सर्वेस बता चुकी हैं कि कोरोना वायरस के केस में हर्ड इम्यूनिटी तब आएगी जब ओवरऑल 70% आबादी कोरोना वायरस से अफेक्ट हो जाएगी। तो इसीलिए यहाँ पे हर्षवर्धन साहब पूरी दुनिया, सॉरी पूरे इंडिया के लोगों को ये याद दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि कोरोना वायरस के लिए जो अवेलेबल मेथड्स हैं, जैसे कि फिजिकल डिस्टेंसिंग हो गई और बाकी जो आपको डेली मर्रा की प्रैक्टिसेस में अपनी जो आदतें लेके आनी है उनको चालू रखिए, अपना बिहेवियर अप्रोप्रिएट रखिए। साथ साथ बहुत सारी ऐसी थेरेपीज जैसे प्लाज्मा थेरेपी, रामडेसिविर, इनसे दूर रखने को कहा गया है, क्योंकि अभी भी जो रामडेसिविर वैक्सीन है ये पूरी तरीके से जेन्युइन नहीं बताई जा रही है। जो प्लाज्मा थेरेपी है ये पूरी तरीके से सेफ नहीं बताई जा रही है। स्टेट्स में, सेंटर पे, यूनियन टेरिटरीज में जो डॉक्टर है उनको भी रेगुलरली ये बताया जा रहा है कि भैया प्लाज्मा थेरेपी को, रामडेसिविर को ना इस्तेमाल करें। और साथ साथ ये जो कोरोना वायरस है ये पेशेंट्स के लंग्स के साथ साथ उसके दूसरे ऑर्गन सिस्टम को भी अफेक्ट करता है। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल आपको अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने की जरूरत है। साफ साफ ये भी बताया गया कि भैया कैसे देश में जो एम्स हैं वो अलग अलग रीजन वाइज प्रॉपर तरीके से नहीं फैले हैं। जैसे कुछ जगहों पे एम्स ज़्यादा मिलते हैं, कुछ जगहों पे कम मिलते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात कर लो तो वहाँ पे केवल एक ही एम्स है पूरे एंटायर नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में। ओके, तो यहाँ पे प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के बारे में भी बात हुई है। अब आप बोलोगे प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना कब चालू की गई थी? तो ये मार्च 2006 में चालू की गई थी। क्या काम था इसका? It aims at correcting the imbalances in the availability of affordable health facilities in different parts of the country in general and augmenting facilities for quality medical education in underserved states in particular. ये जो रेमडेसिविर वैक्सीन है, ये एक वैक्सीन है आपका मर्स वायरस और सार्स वायरस को क्योर करने के लिए है, लेकिन अभी भी पूरी तरीके से इसको इफेक्टिव नहीं माना जा रहा है, इसलिए large scale view, large scale use जो है आपका रेमडेसिविर का, इसको प्रमोट नहीं किया जा रहा। हालांकि अब जिनके पास जो कोरोना वायरस के केसेस हैं वो बहुत ज्यादा अर्जेंट हो गए हैं, वहां पे इसको यूज किया जा रहा है। देखिए हमारे जो यूनियन मिनिस्टर थे, फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर जसवंत सिंह साहब, ये बीजेपी के पार्टी के साथ एसोसिएटेड रहे, इनकी मृत्यु हो गई संडे मॉर्निंग को army research and referral hospital में। बयासी साल इनकी उम्र थी। एक मतलब इनकी वाइफ और दो बच्चे हैं। इनका एक बेटा तो बाड़मेर का एमपी भी रह चुका है, एमपी मानवेंद्र सिंह। पहले था बाड़मेर का एमपी, अभी नहीं है। नाइनटीन नाइंटीज़ में और टू थाउजेंड्स की पॉलिटिक्स में मिस्टर जसवंत सिंह जी बहुत ज्यादा इन्वॉल्व थे। जब पोखरम में न्यूक्लियर ये टेस्टिंग की थी इंडिया ने 1998 में, तो उस समय पे जब यूएस ने सैंक्शंस लगा दिए थे इंडिया के ऊपर, तो उस सैंक्शंस को ईज करने के लिए जो बातचीत करी थी उसमें जसवंत सिंह जी ने लीड किया था। फिर भैया हमारे देश के हीरो Bhagat Singh जी, लायलपुर नाम की जगह है western Punjab, present day Pakistan में, यहाँ पे इनका जन्म हुआ था। 23 मार्च 1931 को इनकी मृत्यु हो गई। ओके, आप देखेंगे कि he was the revolutionary hero of the Indian independence movement. क्या क्या किया था इन्होंने? तो British police officer John Saunders को गोली मारी थी, इसको तो बहुत सारी पिक्चरों में भी दिखाया गया है। सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब फेंका था, हालांकि वो बॉम्ब खाली जगहों पे फेंका गया था ताकि किसी की जान ना जाए। ये चाहते तो भली जगह पे भी फेंक सकते थे ये और बटुकेश्वर दत्त, बट इन्होंने खाली जगह पे बॉम्ब फेंका ताकि किसी को चोट ना लगे। तेईस साल की उम्र पे इनको फांसी चढ़ा दिया गया। इनकी एक सौ तेरहवीं बर्थ एनिवर्सरी है। और देखिए Bhagat Singh साहब ने क्या बोला है, they may kill me but they can not kill my ideas, they can crush my body but they will not be able to crush my spirit. जो बात Bhagat Singh जी ने उस समय पे बोली, आज हम जैसे लोग उसको याद करते हैं, क्योंकि एक एक शब्द जो यहाँ पे लिखा है वो सही है। भले इनका शरीर आज ना हो, भले इनको अंग्रेजों ने फांसी पे चढ़ा दिया हो, लेकिन इनके आइडियाज हर मॉडर्न इंडियंस के अंदर आज की डेट में भी हैं और आज की डेट में भी इनको बहुत रिस्पेक्ट किया जाता है। एक रेवोल्यूशनरी लीडर हमारे देश के लिए हंसते हंसते इन्होंने जान दे दी, एक इतना बड़ा काम कर दिया जो शायद नॉर्मल केस में ज्यादातर इंडिविजुअल्स कर नहीं पाएंगे। ओके, तो 28 सितंबर 2020 इनकी 113वीं वर्षगांठ थी, शहीद आजम सरदार Bhagat Singh जी। कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं होगी अगर इनकी बर्थ एनिवर्सरी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो याद रखिएगा 28 September 2020 is the birth anniversary of Sardar Shaheed Bhagat Singh ji. आगे चलते हैं।
छोटी सी न्यूज़ है, आपको पीपीटी अवेलेबल करा दूंगा, आप खुद पढ़ लीजिए। इंडिया और जापान के बीच में जो बाई एनुअल एक्सरसाइज है JIMEX 20, इसका फोर्थ एडिशन चल रहा है नॉर्दर्न अरेबियन सी में। यहाँ पे देखिए अभी रिसेंटली एक mutual logistic support agreement sign किया है इंडिया जापान ने, ठीक है ना। म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट का मतलब एक दूसरे की लॉजिस्टिक फैसिलिटीज ये इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम लोग जापान की जो भी लॉजिस्टिक फैसिलिटीज होगी नेवी की, चाहे वो जापान में हो चाहे दुनिया भर में कहीं पे हो, वो इंडियन नेवी इस्तेमाल कर सकती है। इंडियन नेवी की जो भी लॉजिस्टिक फैसिलिटी होगी वो जापान की नेवी इस्तेमाल कर सकती है। और दोनों ने मिलकर नॉर्थ अरेबियन सी में एक नेवल एक्सरसाइज की जिसका नाम है JIMEX 20। तो भैया अगर आपसे पूछ दिया जाए JIMEX 20 किसके किसके बीच में नेवल एक्सरसाइज है, इंडिया जापान। तो यहाँ पे weapons firing, cross deck helicopter operations, complex services, anti submarine and air warfare drills, ये सब कुछ यहाँ पे किया जा रहा है। ओके, इसके बाद यहाँ पे एक और बात बताई गई है, the two countries have made steady progress in MDA. MDA क्या है? Maritime domain awareness. Maritime domain awareness कहाँ कहाँ पे? एक तो इंडियन ओशन रीजन में, एक इंडो पैसिफिक रीजन में। तो इंडो पैसिफिक रीजन में पूरा का पूरा पैसिफिक ओशन आ जाएगा, और जब पैसिफिक ओशन आ जाएगा तो साउथ चाइना सी भी उसमें आ जाएगा। और इंडियन ओशन रीजन में मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस को ये लोग बढ़ा रहे हैं। तो दोनों कंट्रीज ने प्रोग्रेस की है मैरीटाइम डोमेन एयर अवेयरनेस को बढ़ाने के लिए, ताकि डीपर कॉपरेशन हो सके दोनों नेवीज के बीच में। मैरीटाइम इंटरेक्शंस बढ़ गए हैं क्वाड कंट्रीज में, इंडिया जापान के साथ, ऑस्ट्रेलिया और यूएस भी है इस क्वाड कंट्री में। जो आपका अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स है, ये स्ट्रेटेजिक मलक्का, स्ट्रेट ऑफ मलक्का के काफी पास है। तो चूंकि जापान के साथ भी एक लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन हो गया है, ऑस्ट्रेलिया के साथ भी एक लॉजिस्टिक एग्रीमेंट साइन हो गया है, यूएस के साथ तो हमने लेमोआ साइन ही कर रखा है। तो ये तीन की तीनों countries Andaman and Nicobar islands को एज अ बेस इस्तेमाल कर सकती है। और Andaman and Nicobar islands is very much close to Strait of Malacca, और स्ट्रेट ऑफ मलक्का की स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा, ये रहा स्ट्रेट ऑफ मलक्का और यहाँ पे आपको अंडमान निकोबार आइलैंड्स मिल जाएगा। जनरल स्टडीज पेपर टू में ये चीज आपको काम आ जाएंगी। अब देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ है, आर्मेनिया और अजरबैजान में छिड़ गई है जंग। एक बार काम करते हैं, यहाँ मैप देख लेते हैं। तो ये आपको पूरा का पूरा अजरबैजान नजर आ रहा है। यहाँ पे इसका एक खूबसूरत सा शहर है बाकू, इसके ईस्टर्न एज पे कैस्पियन सी पे। कहाँ है बाकू? तो समवेयर यहाँ पे है बाकू आपका शहर, ठीक है, बाकू नाम का शहर है। इधर आपको दिख रहा है अर्मेनिया, ओके, और इन दोनों के बीच में बहुत सी कंटेस्टेड टेरिटरीज हैं। ये पूरी की पूरी आपको कंटेस्टेड टेरिटरी नजर आ रही है, जिसमें जो ऑरेंज रंग की टेरिटरी है जो कि यहाँ पे भी है, यहाँ की भी है, ये वाली भी है। तो ये जो ऑरेंज रंग की टेरिटरी है ये अजरबैजान क्लेम करता है हमारी है, बट इस पे कब्जा किसका है? आर्मेनिया की आर्मी का। उसी तरीके से कुछ ग्रीन रंग की कैटेगरी ये टेरिटरी है जिसको बोलता है कि आर्मेनिया हमारी बोलता है, लेकिन अजरबैजान ने इस पे कब्जा कर रखा है। ये ग्रीन रंग की टेरिटरी आपको यहाँ पे दिख रही है।
फिर इस इलाके के एक छोटे से इलाके में भी अजरबैजान ने कब्जा कर रखा है। एक फर्क है यहाँ पे, आर्मेनिया एक लैंडलॉक कंट्री नजर आ रही है आपको और अजरबैजान एक लैंडलॉक कंट्री नहीं है। आर्मेनिया का अगर आप नॉर्दर्न बॉर्डर देखो तो आपको आर्मेनिया के नॉर्थ में जॉर्जिया नजर आ रहा है, अजरबैजान के नॉर्थ में भी जॉर्जिया है। आर्मेनिया के वेस्ट में आपको टर्की नजर आएगा, आर्मेनिया के साउथ में आपको ईरान नजर आएगा, अजरबैजान के साउथ में भी आपको ईरान नजर आएगा। टर्की किसको सपोर्ट करता है? अजरबैजान को सपोर्ट करता है। पाकिस्तान किसको सपोर्ट करता है? अजरबैजान को सपोर्ट करता है। अजरबैजान एक मुस्लिम मेजॉरिटी नेशन है, आर्मेनिया एक क्रिश्चियन मेजॉरिटी नेशन है, तो कहीं ना कहीं एक रिलीजियस जील वाला एलिमेंट भी आ रहा है। और भैया बिग डैडी अजरबैजान के नॉर्थ में देखिए रशिया, रशिया था पहले यूएसएसआर, 1990s में यूएसएसआर टूट गया और इससे ये पूरा का पूरा इलाका बाहर निकला जो कि अजरबैजान और आर्मेनिया में बढ़ गया, और तब से अजरबैजान और आर्मेनिया में लड़ाई चल रही है। किस इलाके को लेके? इस नागोर्नो काराबाख वाले इलाके को लेके। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे देखते हैं कि भैया संडे को आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में एक लड़ाई सी छिड़ गई नागोर्नो काराबाख वाले इलाके को लेके, साउदर्न कॉकेसस रीजन में, रीजन में है। खास बात यह है कि आर्मेनिया, सॉरी अजरबैजान में और अजरबैजान के आसपास के इलाके में बहुत सारे ऑयल और गैस फील्ड्स हैं। ये ऑयल और गैस निकाल के लेके जाई जाती है आपके पूरे जो नॉर्दर्न यूरोप का रीजन है उस सब जगहों पे। तो देख सकते हैं कि जो आर्मेनिया और अजरबैजान की मिलिट्री ने आपस में लड़ाई की है उसके चलते थोड़ा डर सा फैल गया है यहाँ पे कि भाई ये जो पूरा का पूरा रीजन है ये डिस्टेबलाइज कर सकता है। तो जो टर्की के प्राइम मिनिस्टर हैं अर्डोगान साहब, प्राइम मिनिस्टर तो नहीं प्रेसिडेंट है, इन्होंने स्टेटमेंट दिया कि भाई आर्मेनिया की इन एक्टिविटीज की वजह से पूरे के पूरे रीजन में फायर लग सकती है। जो पाइपलाइंस हैं जो कि कैस्पियन ऑयल और नेचुरल गैस को अजरबैजान से लेके जाती हैं, ये पाइपलाइंस खतरे में आ जाएंगी अगर अजरबैजान में और आर्मेनिया में एक लड़ाई से छिड़ जाती है। ये जो नागोर्नो काराबाख का रीजन है आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? नागोर्नो काराबाख का रीजन, इस रीजन को याद रखिएगा, क्योंकि जब आप इस रीजन को याद रखोगे आपको पता रहेगा इस रीजन की लोकेशन क्या है। और अक्सर का यूपीएससी जगहों के नाम देके लोकेशंस को पूछता है। जब ये लड़ाई छिड़ी तो बहुत सारी कंट्रीज से स्टेटमेंट्स आने लगे, टर्की से स्टेटमेंट आए, रशिया से स्टेटमेंट आए। रशिया ने बोला कि भाई सीज फायर करो, पोप फ्रांसिस ने बोला कि भैया बातचीत करो। लड़ाई को एक रिलीजियस एंगल दिया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं अगर एक रिलीजियस एंगल यहां पे निकल के आता है तो और खतरनाक लड़ाई ये हो सकती है। इसमें संडे वाले क्लैशेस में ये बोला गया है, American right activist, Armenian right activist ने ये बोला कि एक अर्मेनियन वुमेन की मृत्यु हो गई है, एक चाइल्ड की भी मृत्यु हो गई है। अजरबैजान ने बोला है कि इनके भी कुछ सिविलियंस मरे हैं, कितने मरे हैं ये नहीं पता है।
उसके बाद ये भी बोला गया कि आर्मेनिया ने बहुत सारे अजरबैजान के हेलीकॉप्टर्स को, टैंक्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। हालांकि अजरबैजान की तरफ से एक न्यूज आई कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है। जो रशिया के फॉरेन मिनिस्टर हैं सर्जेई लेवरोव, वो क्या बोल रहे हैं कि भैया उन्होंने अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में जो टेंशन हैं इनको शांत करने की कोशिश की है, तो आर्मेनिया के भी रिप्रेजेंटेटिव से और अजरबैजान के रिप्रेजेंटेटिव से फोन पे बातचीत हुई है, इंटरनेशनल डिप्लोमेसी शुरू हो गई है। टर्की ऑब्वियस ही बात है अजरबैजान के साइड में है, तो टर्की आर्मेनिया के अगेंस्ट बोल रहा है, टर्की बोल रहा है कि आर्मेनिया पूरी रीजन में आग लगा देगा। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं और पूरी पॉलिटिक्स यहाँ पे चालू हो चुकी है। नेक्स्ट न्यूज, कल ही मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, मोदी जी ने एक स्टेटमेंट इशू किया था और ये बोला राजा पाक्सा जाप सी, राजा पाक्सा साहब जी से उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि भैया जो थर्टीन्थ अमेंडमेंट है इसके आप एक्शन लीजिए, थर्टीन अमेंडमेंट को पूरा करिए। Thirteen amendment of the Sri Lankan constitution, nineteenth amendment of the Sri Lankan constitution और जो propose twentieth amendment of the Sri Lankan constitution है, इसको मैं कल आपकी वीडियो में समझा चुका हूं। अभी श्रीलंका की तरफ से जो स्टेटमेंट निकल आया है राजा पाक्सा साहब के ऑफिस से, उन्होंने थर्टीन्थ अमेंडमेंट के बारे में कोई बातचीत नहीं करी है। उन्होंने ये बोला है कि हाँ भाई जियोपॉलिटिक्स को बढ़ाएंगे, डिफेंस को बढ़ाएंगे, टूरिज्म को बढ़ाएंगे, पोस्ट वॉर रिकंसिलिएशन को अच्छा करेंगे, बट कहीं ना कहीं थर्टीन्थ अमेंडमेंट के मूल प्रावधानों को आगे लेके जाएंगे, ऐसा कुछ भी उस स्टेटमेंट में नहीं लिखा है जो महिंदा राजपक्षे साहब के ऑफिस से इशू हुआ है। ओके, तो अभी थर्टीन्थ अमेंडमेंट के रिस्पेक्ट में श्रीलंका में क्या होगा ये आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। एक और इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आ रही है, सैंडलवुड स्पाइक डिजीज। इसने फिर से बहुत सारे पेड़ों को इन्फेक्ट कर दिया है, सैंडलवुड ट्रीज को इन्फेक्ट कर दिया है। कर्नाटका में बहुत सारे सैंडलवुड ट्रीज पाए जाते हैं, बहुत से साउदर्न स्टेट्स में सैंडलवुड ट्रीज पाए जाते हैं और इन सैंडलवुड ट्रीज में एक प्रॉब्लम है, सैंडलवुड स्पाइक डिजीज। ठीक है, ये जो सैंडलवुड स्पाइक डिजीज है दोस्तों, इसका कोई क्योर नहीं है और ये बहुत पहले से ही है। जैसे कोडागू नाम की जो जगह है, यहाँ पे सैंडलवुड ये जो स्पाइक डिजीज है ये 1899 में आई थी। उस समय पे एक मिलियन सैंडलवुड ट्रीज को काटना पड़ा था 1903 से लेकर 1916 में। उस समय पे महाराजा ऑफ मैसूरू ने 1907 में डिक्लेयर किया कि जो भी इसका क्योर ढूंढेगा उसको दस हजार रुपए देंगे। बाद में आप देखोगे 1907 से लेकर 1985 के टाइम पीरियड में 98,000 लमसम ट्रीज को और हटाना पड़ा। और अभी भी ये जो SSD नाम की जो दवाई है, ये बीमारी है, ये काफी परेशान कर रही है। इसीलिए सैंडलवुड इस समय पे International Union for Conservation of Nature के हिसाब से वल्नरेबल है। तो यहां पे इस प्रॉब्लम को रोकने के लिए ये जो ऑर्गेनाइजेशन है Institute of Wood Science and Technology, इसने हाथ मिलाया है Pune based National Centre for call science cell sciences के साथ। ठीक है ना, इन्होंने 50 लाख रुपए इसको लिए रखा है। उस 50 लाख रुपए से ये जो सैंडलवुड ट्रीज के सामने जो प्रॉब्लम आ रही है, इसके प्रॉपर तरीके से इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को ढूँढने की कोशिश की जाएगी। सैंडलवुड के ट्रीज को और जगहों पर प्लांट करा जा सके इसकी कोशिश की जाएगी। हालांकि सैंडलवुड के ट्रीज को उगा पाना कम समय में पॉसिबल नहीं है। एक ट्री को पूरी तरीके से उगने में 40 से 50 साल लग जाते हैं, काफी समय लग जाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो बीमारी है इसको दूर करने की जरूरत है, जिसके लिए प्रॉपर साइंटिफिक रिसर्च की जरूरत है। हालांकि ये जो आपकी डिजीज है सैंडलवुड स्पाइक डिजीज, ये काफी बड़ा चैलेंज बनके आई है सामने। तो अब देखते हैं इसमें क्या चीज निकल के आती है। तो याद रखिएगा सैंडलवुड स्पाइक डिजीज कर्नाटका, काफी नुकसान हो रहा है इसके। तो thank you for watching this video friends, have a great day.